तो एक अलग ही तेवर की मैं कहानी पढ़ती हूँ अपनी, जो जो मेरे जीवन की पहली कहानी है और शायद ये मैंने दो हज़ार आठ में लिखी है। तो मैं शुरू करती हूँ। इस कहानी का नाम है Parichay और ये एक कॉलेज के प्रांगण में लिखी गई कहानी है कि जब अपनी स्टडी खत्म करने के बाद एक लड़की एडहॉक लेक्चरर के पद पर पहुंचती है, तब वहां पर और वो अपनी तरफ से काफ़ी योग्य और ईमानदार होती है, लेकिन उसके साथ कॉलेज में किस तरह की राजनीति होती है, तो ये कहानी उस पर है और इसका नाम है Parichay. बहुत करीब से देखा था मैंने उसे, उसका रंग ढंग या रहन सहन कहीं से भी यह अंदाज नहीं देता था कि सच्चाई उसके परे भी हो सकती है जो दिखाई दे रही थी। तकदीर शायद कभी कभी कुछ मेहरबान होकर कुछ ऐसे खुशगवार मौके दे जाती है जिसमें हमें जिंदगी के कुछ पुख्ता राज मालूम हो जाते हैं। उस लड़की के व्यक्तित्व की कुछ गहरी परतें खोलने में मैं कामयाब रही थी, इसलिए आज ऐसे एहसास मुझे कुछ ज्यादा ही हो रहे थे। वह लड़की जब भी घर से बाहर निकलती तो कोई भी पहली नजर में उसे देखकर कह सकता था कि भाई वाह, परफेक्शनिस्ट हो तो ऐसा। दरअसल वह और मैं एक ही कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर थे। जो लोग उसे देखकर मुंह बिचकाते और आंखें तरेर लेते थे, उन्हें भी पास जाकर गुड मॉर्निंग कहना वह कभी नहीं चूकती थी। ये लोग एक क्षणिक और नकली मुस्कान जवाब में देकर अपना काम चला लेते थे। कई दिनों तक यही सिलसिला जारी रहा। मैं बहुत गौर से उस लड़की की भाव भंगिमाओं को देखा करती थी और उसे घूरती निगाहों को भी। अक्सर मैं दूसरों की निगाहों में वह पढ़ लेती थी उसके लिए जो वह खुद नहीं पढ़ पाती थी। न जाने क्यों कुछ ही दिनों के अंतराल पर मुझे अपने कॉलेज के स्टाफ रूम में बैठी अन्य महिलाओं के रूप में भी उस लड़की का अक्स नजर आने लगा था। मुझे नहीं पता कि वाकई ऐसा हो रहा था या ये मेरी अपनी सोच का परिणाम था, लेकिन बाकी सब आसानी से बूझी जा सकने वाली पहेली जैसी उस लड़की की तरह नहीं थे। निशी जुबान और कान दोनों को मीठा लगने वाला सिर्फ उसका नाम नहीं था, क्योंकि मुझे भी वह गुड़ की तरह लगने लगी थी। उसके चेहरे की शोखी किसी नई नवेली नाजुक कली से जरा भी कम नहीं थी।
उसका शरीर चाहे महिला हो या पुरुष, हर किसी को नजर भर देखने पर मजबूर करता था। उसके व्यक्तित्व में कुछ ऐसा चुंबकत्व था कि अतिशीघ्र लोग उससे एक गहरा जुड़ाव महसूस करने लग जाते थे। और यही वजह थी कि हर क्लास में कुछ खास स्टूडेंट्स पूरी तरह से उसके मुरीद हो चुके थे। जितनी शीघ्रता से निशी अपने विद्यार्थियों के करीब हुई, उतनी ही शीघ्रता से कॉलेज के कुछ दिग्गजों और टटपुंजियों की आंखों की किरकिरी भी। उसकी निश्चल मुस्कान, उसका निष्कपट और ईमानदार व्यक्तित्व इन लोगों के दिलों के जंग लगे तारों को कहीं ना कहीं झंकृत कर देता और ये अपनी आत्मा में झांकने पर मजबूर हो जाते थे। इसलिए जो भयावह तस्वीर इन लोगों को दिखाई देती थी, उसका कारण कहीं ना कहीं ये सभी निशी को मानते थे। जिस युग में उड़ते हुए खूबसूरत पंछी के पर कतर उसे पिंजड़े में बंद कर दिया जाता है या फिर लजीज भोजन में तब्दील कर दिया जाता हो, वहां निशी जैसी लड़की की स्वच्छंदता भरी उड़ान अक्सर रद्द कर दी जाती है। कॉलेज परिसर के ग्रेनाइट की तरह चमकते और श्वेत लगने वाले चेहरे दरअसल सिर्फ आंखों को प्रिय लग सकते थे, मन को नहीं। इस बात से वह लड़की निशी पूरी तरह अनभिज्ञ थी। कॉलेज परिसर में मंडराते कई चेहरों में से एक चेहरा कॉलेज की प्रिंसिपल के काफी करीब और प्रिय था। यह चेहरा था श्वेता का, जो अपने नाम को किसी भी रूप में चरितार्थ नहीं करती थी। यह बात वहां सभी जानते थे। वैसे तो श्वेता मैथ्स पढ़ाती थी, लेकिन अक्सर मैथ्स सॉल्व करते हुए उसका दिमाग नाना प्रकार की तिकड़मों में भिड़ जाता था और अचानक उसका पेन उसके माथे और कान के बीच टिक जाता था। यह सब देखकर उसके स्टूडेंट्स को यह भ्रम होता था कि शायद वह थ्योरम सॉल्व करते हुए बहुत गंभीर और स्थिर हो गई है। ये सभी आपस में बतियाते, फुसफुसाते और मंद मंद मुस्काते जाते। इनकी खुसफुसाहट के कंपन से श्वेता के हाथ से पेन छूट जाता और वह इस तरह बेचैन हो जाती जैसे किसी ने गहरे पानी में रहने वाली मछली को जमीन पर ला पटका हो। इसलिए वह खींचती झुंझलाती सी कहती, चलो अब ये खुसुर फुसुर बंद करो, आज के लिए बहुत हो गई पढ़ाई। पता है कितने सीरियस स्टूडेंट्स हो तुम लोग, यह थ्योरम हम कल सॉल्व करेंगे। सभी स्टूडेंट्स आश्चर्य से अपने मुंह बिचकाते और एक एक कर क्लास से बाहर निकल जाते। फिर श्वेता अपनी तिकड़मों को अंजाम देने की योजना बनाने में लग जाती।
अगले दिन रोज की तरह निशी एक आइडियल असिस्टेंट प्रोफेसर की तरह कॉलेज में प्रकट हो चुकी थी। वह अपनी धुन में मस्त थी और स्टूडेंट्स को एक नया टॉपिक पढ़ाने की शुरुआत करने को बहुत उत्सुक थी कि तभी प्रिंसिपल मैडम के एक और खासम खास पंड्या सर निशी के करीब आकर हुक्म देते हुए बोले, मैडम आज आपको बी बी ए की क्लास नहीं लेनी है। निशी ने आश्चर्यचकित होते हुए तपाक से पूछा, क्यों, क्या हुआ सर? इस पर पंड्या जी का जवाब था, मैडम दरअसल हम बी बी ए में स्वाति मैडम को भेज रहे हैं, वह एक सप्ताह तक डेमो क्लास लेंगी। उनकी इस बात से निशी को कुछ खतरे के संकेत मिल रहे थे। असुरक्षा के एहसास ने उसे घेर लिया था। थोड़ा सिसकते हुए निशी ने पूछा, तो क्या सर अब मुझे वहां क्लास नहीं लेनी है? इस पर पंड्या सर बोले, अरे नहीं मैडम, ऐसा नहीं है, हमने स्वाति मैडम को डेमो क्लास लेने को कहा है। अगर स्टूडेंट्स को और हम सबको वह सूटेबल लगी तो हम उनको अपॉइंट कर लेंगे, तो इस तरह से आपकी भी मदद हो जाएगी और आपके काम का बोझ भी हल्का हो जाएगा। यह कहकर पंड्या सर प्रिंसिपल के कमरे की ओर चले गए। पूरा एक सप्ताह बीत चुका था। स्वाति बी बी ए की क्लास ले रही थी, फिर भी निशी खामोश थी। बारह दिन बारह दिन बीत जाने पर निशी के धैर्य का बांध टूटने लगा था। तभी पंड्या सर ने निशी को इशारा करके अपने पास बुलाया और एक अलग कमरे में ले गए। पंड्या सर का कहना था, मैडम आज पच्चीस तारीख है, एक तारीख से हमें आपको डिसकंटिन्यू करना होगा। यह वाक्य सुनते ही निशी का दिल इतनी जोर से धड़कने लगा कि वह न केवल इसे महसूस कर पा रही थी बल्कि स्पष्ट सुन भी पा रही थी। निशी की हालत को भांपते हुए पंड्या सर बोले, देखिए मैडम, हम लोगों को तो आपके पढ़ाने का तरीका बहुत अच्छा लग रहा था, इसलिए हमने आपको अपॉइंट किया था, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स आपके साथ एडजस्ट नहीं हो पा रहे हैं। पर मुझे तो कभी किसी ने कोई शिकायत नहीं की। निशी ने लगभग सांस रोकते हुए कहा। पंड्या का कहना था, देखिए मैडम, कॉलेज तो इन स्टूडेंट्स से ही चलता है और फिर हम कॉलेज का हमारे कॉलेज का तो उसूल है कि जो स्टूडेंट्स की पसंद पर खरा वही हमारी कसौटी पर भी खरा। ठीक है, तो अब मैं चलता हूँ। निशी ने गुस्से में कुर्सी के हत्थों को कसकर जकड़ लिया था। कुछ देर तक वह इसी मुद्रा में बैठी रही, सोचती रही और इस अंजाम तक पहुंची कि अगले दिन वह स्टूडेंट्स से बात करेगी कि आखिर उन्हें उससे क्या दिक्कत है।
निशी जब घर पहुंची तो रोज की तरह उसकी आवाज में खनक नहीं थी। घर पर किसी को भी देर नहीं लगी अंदाज लगाने में कि उसकी हालत क्या थी। यहाँ तक कि घर पर काम करने वाली बाई ने भी निशी से पूछ लिया, काय रानी, आज इतना मुंह क्यों लटका है? निशी ने बस इतना ही कहा, नहीं तो तुम तो और। निशी के अंदर डाइनिंग रूम तक पहुंचते ही उसकी मम्मी ने कहा, चाय पी लो बेटा, बहुत अच्छी बनी है। निशी के पापा भी उसी वक्त ऑफिस से लौटे थे तो वह भी डाइनिंग रूम में ही चाय की चुस्कियां ले रहे थे और उसके मन में होती हलचल को महसूस कर रहे थे। उनके कुछ पूछने से पहले ही निशी ने अपना सारा हाल अपने पापा से बयां कर डाला। पापा ने उसे सलाह भी दी और डांटा भी। अरे तुम सच में बड़ी बेवकूफ हो, जब तुम्हारे सर तुम्हें डिसकंटिन्यू करने की बात कर रहे थे तब तुमने उन्हें पेपर के उस विज्ञापन की याद क्यों नहीं दिलाई जिसमें कहा गया था कि इंग्लिश विषय के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर की जरूरत है और अपॉइंटमेंट you ji सी के इंटरव्यू से होना है। निशी ने हताशा भरे स्वर में कहा, नहीं पापा, यह बात तो बिल्कुल मेरे ध्यान में नहीं आई। हाँ, तुम्हारे मामले में ऐसा होना कोई नई बात नहीं है। व्यंगात्मक स्वर में ऐसा कहते हुए वे उठकर कमरे की ओर चल दिए। घड़ी की सुइयों की टिक टिक निशी के कानों में चुभ रही थी और वह आने वाले कल के बारे में सोचते हुए कुछ देर चैन से आंखें भी नहीं बंद कर पा रही थी। इसी दौरान फोन की घंटी ने उसकी विचार श्रृंखला को झटके से तोड़ा। उसके कान खड़े हो गए थे। वह ध्यान से सुनने लगी कि आखिर फोन किसका है, किससे पापा इतनी तल्लीनता से बातें कर रहे हैं। उसने सुना पापा कह रहे थे, बताइए इसके कॉलेज में इस तरह का रवैया चल रहा है। पापा का के ऐसा कहते ही निशी को समझने में क्षणिक भी देर न लगी कि ये भोपाल वाले दादाजी ही थे जो रिश्ते में उसके पापा के मामा जी थे। ये दादाजी बड़े रसूखदार पत्रकार होने के साथ मंत्री पद पर भी आसीन रह चुके थे। निशी जानती थी कि जब भी परिवार पर कोई संकट आता था उसके वह दादाजी तारनहार साबित होते थे। वह यह सब याद कर ही रही थी कि तभी पापा की आवाज आई, निशी बेटा, दादाजी का फोन है। निशी ने दौड़कर फोन रिसीव किया। दादाजी ने पूछा, और बेटा क्या हालचाल है, जॉब कैसा चल रहा है? दादाजी का इतना पूछना था कि निशी ने तत्परता से अपनी आप बीती कहना शुरू कर दी। सब कुछ सुनने के बाद दादाजी कुछ पल खामोश रहे, फिर बोले, बेटा तुम्हें अपने स्टूडेंट्स से बात करनी चाहिए। जब तुम्हें भरोसा है तुमने अपने पढ़ाने और समझाने में कोई कसर बाकी नहीं रखी तो तुम्हें उनको पूरी तरह अपने फेवर में लेना चाहिए।
दादाजी के शब्दों ने निशी को कुछ इस तरह से राहत दी जैसे मई की कड़ी धूप के दौरान अचानक घिराए बादलों की बरसात से खुले आकाश के नीचे काम करने वाले मजदूरों को मिलती है, जब बारिश की बूंदों के साथ उनके माथे पर जमी पसीने की बूंदें भी धुल जाती हैं। निशी का चेहरा अब निर्विकार हो गया था। उसकी आंखों में आत्मविश्वास की चमक पैदा हो गई थी। अगले दिन जब सुदृढ़ इरादों को लेकर निशी कॉलेज के गेट से अंदर प्रविष्ट हुई तो थोड़ी ही आगे उसे कॉलेज प्रेसिडेंट और बी बी ए का क्लास रिप्रेजेंटेटिव दोनों मिले। निशी ने इन्हें रोका और कहा, मैंने सुना है कि तुम लोगों को मुझसे शिकायत है। मैंने तो तुम लोगों को पहले ही दिन क्लियर कर दिया था कि कोई भी बात हो, कोई भी परेशानी हो, किसी भी टॉपिक को लेकर, तो सबसे पहले मुझे बताना, मैं तुम लोगों की प्रॉब्लम हर तरह से सॉल्व करूंगी। निशी का बोलना अनवरत काफी देर तक जारी रहा, पर बी बी ए का सी आर अपनी भौहें चढ़ाए और ठुड्डी पर हाथ रखे आश्चर्य से उसे सुनता रहा। वहीं खड़ा बबलू कमर पर हाथ रखे अपने उदास चेहरे के साथ अपनी आंखों को कॉलेज ग्राउंड के चारों ओर किसी धावक की रफ्तार से घुमाता रहा। किसी और से कुछ भी कहने से पहले तुम लोगों को मुझे बताना चाहिए था। इतना कहते ही उसकी आंखों में दृढ़ता से आकर आंसू ठहर गए। किसी और से कुछ भी कहने निशी को खामोश होते देख बबलू ने तपाक से बोलना शुरू किया, अरे मैडम, ऐसा कैसे हो सकता है? हम लोगों को तो आपका पढ़ाना पसंद आता है, बल्कि कल ही हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि पहले जो इंग्लिश वाली मैडम थी वो हम जैसे हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स को एक भी शब्द हिंदी में बोलकर नहीं समझाती थी, और निशी मैडम पहले हमें मिल गई होती तो आज हम सब काफी अच्छे मार्क्स से पास हो सकते थे। बबलू को समर्थन देते हुए प्रतीक बोला, मैडम, हम लोगों की क्लास से भी किसी ने कुछ नहीं कहा आपके अगेंस्ट, बल्कि हम लोगों को भी आश्चर्य हो रहा था कि आपके पढ़ाने की स्टाइल से हम सब फैमिलियर हो गए थे कि अचानक पंड्या सर ने इन स्वाति मैडम को भेज दिया। यह स्वाति मैडम कोई और नहीं बल्कि श्वेता मैडम की सगी बहन है जो अभी अभी इंग्लिश लिटरेचर से एम ए करके आई हैं। यह सब सुनते ही निशी को श्वेता की वह मुद्रा याद आ गई जिसमें उसकी आंखों से अग्निवर्षा होती थी। जब भी वह निशी से नजरें मिलाती थी तो यह अग्निवर्षा होती थी। प्रतीक का बोलना जारी था, जानती है मैडम कि कोई उनके क्लास में आने पर खड़ा ही नहीं हुआ था, जो भी समझा रही थी किसी की समझ में ही नहीं आ रहा था।
और हमारे किसी सवाल का तो वह जवाब भी नहीं दे पा रही थी। ये सारा बखान करते हुए प्रतीक की आंखों में ठीक वैसे ही भाव उभर रहे थे जैसे पुरानी फिल्मों के खलनायक चरित्र जीवन की आंखों में उभर आते थे जब वह किसी पर व्यंग कर रहे होते थे और कुछ अज्ञात षड्यंत्र उनके दिमाग में चल रहा होता था। इसलिए निशी को प्रतीक की बातों पर उतना यकीन नहीं था जितना कि बबलू पर। लेकिन बबलू ने भी स्वाति के श्वेता की बहन होने की बात की पुष्टि की थी। वह जानती थी कि बबलू और उसकी क्लास के दूसरे स्टूडेंट्स भी बहुत डिसेंट और सिंसियर थे। निशी को ऐसा महसूस हो रहा था मानो अब तक वह चक्रव्यूह में फंसकर अभिमन्यु की भूमिका अदा कर रही थी, लेकिन अब उसे चक्रव्यूह से बाहर आने का रास्ता पता चल चुका था। खैर, आज तो इस मामले को हर हाल में निपटाना ही है। यह बोलकर निशी सीढ़ियों से कॉलेज के ऑफिस की ओर बढ़ने लगी। बबलू और प्रतीक भी उसके पीछे चलते हुए आपस में बतियाते रहे। आज देखते हैं कि साला कौन मैडम को जबरदस्ती परेशान कर रहा है। यह सब सुनकर निशी इतनी खुश हुई कि चेहरे पर आती मुस्कान की रेखाओं को वह समेट न सकी। पर जैसे ही वह कॉलेज के ऑफिस के दरवाजे पर पहुंची, उसने अचानक अपनी मुद्रा में गंभीरता का समावेश किया। May I come in ma'am? कहकर वह कुछ सेकंड दरवाजे पर ठिठकी रही। Principal madam clerk Dubey ji को कुछ समझा रही थी। निशी ने कुछ ऊंचे स्वर में दोहराया, May I come in ma'am? Madam ने अंदर आने की अनुमति में हाथ से इशारा किया। निशी अंदर प्रविष्ट हुई तो वहीं बैठे पंड्या सर ने अपने गाल की मांसपेशियों को तकलीफ पहुंचाते हुए एक चिर परिचित मुस्कान बिखेरी, जो वह हमेशा बिखेरते थे। उन्होंने भी इशारे से निशी को कुर्सी पर बैठने को कहा। वह चुपचाप बैठ गई और प्रिंसिपल की क्लर्क से चल रही बातों को के समाप्त होने का इंतजार करने लगी। कुछ देर बाद क्लर्क दुबे जी वहां से चले गए। फिर एक सेकंड गंवाए बिना मैडम बोली, देखिए मैडम, पंड्या सर पहले ही आपको सब बता चुके हैं, अब मेरे कुछ कहने की गुंजाइश बाकी नहीं रह जाती है। आप तीस तारीख तक क्लास ले सकती हैं। निशी यह सुनकर वहीं कुछ सेकंड खामोश बैठी, फिर मन ही मन कुछ योजना बनाते हुए अपनी बीकॉम फाइनल की क्लास में जा पहुंची, जहां बबलू और बाकी स्टूडेंट्स उसका इंतजार कर रहे थे।
निशी के अंदर प्रविष्ट होते ही सारे के सारे बहुत खुश होकर खड़े हो गए और वह एप्लीकेशन निशी को दिखाने लगे जो उन्होंने प्रिंसिपल के नाम इंग्लिश पढ़ाने के लिए निशी की सिफारिश के तौर पर लिखा था और उसमें सभी स्टूडेंट्स के सिग्नेचर थे। बबलू निशी को पशुपेश की मुद्रा में देखकर बोला, मैडम आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, मैंने प्रतीक से भी बात कर ली है, वे सब भी आपकी सिफारिश में एप्लीकेशन देंगे प्रिंसिपल मैडम को कि उन्हें भी स्वाति मैडम से नहीं बल्कि निशी मैडम से पढ़ना है। हम सब आपको यहाँ से जाने नहीं देंगे। इतना कहकर बबलू की मुस्कान स्थिर हो गई। दिन भर कॉलेज में गहमा गहमी का माहौल रहा। फिर शाम होते ही निशी को प्रिंसिपल रूम में बुलाया गया। जैसे ही वह उनके रूम में पहुंची, प्रिंसिपल ने निशी से नजरें न मिलाते हुए किसी पेपर को देखते हुए कहा, निशी मैडम आप एक तारीख के बाद भी कॉलेज में रहेंगी। यह सुनते ही निशी के कानों में फिल्म जो जीता वही सिकंदर का गीत नहीं समझे हैं वो हमें तो क्या जाता है, हारी बाजी को जीतना हमें आता है, जोर जोर से बजने लगा। प्रिंसिपल बोली कि हमने स्वाति मैडम और आपके बीच वोटिंग करवाई थी। यह वोटिंग हमने स्टूडेंट्स से करवाई थी, तो आपको चार वोट स्वाति मैडम से ज्यादा मिले हैं। दोनों हाथों को जोड़कर नमस्कार की मुद्रा में टेबल पर रखकर ऊपर नीचे हिलाते हुए वह बोली, इसलिए अब आप इसी कॉलेज में रहेंगी। चौपड़ की बिसात बिछाकर बैठी प्रिंसिपल को मजबूरन उसे समेटना पड़ा। निशी जानती थी कि उसकी यह सफलता वह ज्यादा समय तक बरकरार नहीं रख सकेगी, क्योंकि चील गिद्ध की तरह झपट्टा मार के किसी के हिस्से को निगल जाना उसे नहीं आता था। वह चील गिद्ध चील गिद्ध और बाजों की टोलियों के बीच से ही उसे हंस की निर्मल निरीह उड़ान भरनी थी। उसे इंतजार था चार महीनों के बाद होने वाले यूजीसी इंटरव्यू का, जिसे क्लियर करने पर उसे इस कॉलेज से कोई नहीं निकाल पाता। यूजीसी के इंटरव्यू का दिन आ चुका था। अपने कॉलेज से इंग्लिश लैंग्वेज के लिए वह अकेली कैंडिडेट थी। बाकी सात लोग अलग अलग जगहों से थे, जिनका बायोडेटा निशी के अनुभव और योग्यता की तुलना में फीका था। वह इंटरव्यू देकर बाहर निकली तो बहुत खुश थी। उसे सबसे पहले मुझे, जिसको वह अपना अंतरंग मित्र मानने लगी थी, आकर बताया कि उसने पैनल के सभी सवालों के सही जवाब दिए हैं और उसे पूरी उम्मीद है कि वह सिलेक्ट जरूर होगी।
एक और उल्लेखनीय बात जो उसने बताई थी वह यह थी कि उस पैनल में कॉलेज की प्रिंसिपल साहिबा भी मौजूद थी। इस सब के बावजूद उसके आत्मविश्वास से मैं बहुत प्रभावित थी और जानती थी कि वह जो भी बोल रही थी उसमें कोई झूठ या बनावट नहीं थी। कुछ समय बाद सभी विषयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के अपॉइंटमेंट के लिए हुए यू जी सी के इंटरव्यू के नतीजे आ गए थे। कॉलेज के सभी कैंडिडेट सिलेक्ट हो चुके थे, लेकिन सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज का इंटरव्यू रद्द हो गया था। निशी का चेहरा भावविहीन दिख रहा था। वह समझ गई थी कि आखिरकार उसका हिस्सा चील, गिद्ध और बाजों की टोली के झपट्टे का शिकार बन चुका है। राजनीति को अपने निजी जीवन में उसने पहचान लिया था। निशी इतनी निराश मुद्रा में नजर आ रही थी कि उसकी चाल कुछ असामान्य हो गई थी। अपनी गाड़ी पार्क कर जब वह कॉलेज ग्राउंड पार करते हुए अंदर जा रही थी तो उसकी नजरें नीचे पड़ी कंक्रीट पर जम रही थी। शायद वह अपनी आने वाली जिंदगी की तुलना उनसे कर रही थी। वह जब कॉलेज की ऊपरी मंजिल तक पहुंची तो उसे ऐसा लगा जैसे वह किसी रेगिस्तान में है और उसे अचानक कोई गुप्त झील नजर आ गई और उसका गला तर हो गया है। दरअसल बबलू और प्रतीक के साथ सारे कॉलेज स्टूडेंट्स प्रिंसिपल के कमरे के बाहर इकट्ठे थे और जोर शोर से नारेबाजी करते खड़े थे। वे सभी निशी की फिर से बहाली किए जाने की मांग कर रहे थे। उसी क्षण उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे सकारात्मकता का एक प्रभामंडल न केवल उसके शरीर को बल्कि सारे वायुमंडल मंडल को घेर चुका है। उसके साथ साथ मुझे भी समझ आ चुका था कि तूफान के गुजर जाने के बाद भी जिंदगी शेष रहती है। पर न जाने क्यों उसकी आंखों से आंसू छलकने को इतने तत्पर क्यों थे। वो आंसू तो जमीन पर गिरते, लेकिन सारा आसमां उनकी ओर झुका जा रहा था। इतनी दिलचस्प है ये बात कि इस दौर में उसे देखते समझते मैं भी जीवन से परिचित हो चली थी। उस दिन यह सब मुलाकात पर मैंने उसकी आंखों में और उसने मेरी आंखों में देख लिया था। तो यहाँ मेरी कहानी का अंत होता है और जो भी लोग मुझे सुन पा रहे हैं और जो भी बाद में सुनेंगे उनको मैं अभी से अपनी तरफ से धन्यवाद देना चाहती हूँ। किसी को भी लगातार इतनी देर तक सुनने के लिए बहुत धैर्य की ज़रूरत होती है और आप सभी ने बहुत धैर्य रखकर, जिसमें मेरे कुछ मित्र और मेरे कुछ सीनियर लोग शामिल हैं, मुझे सुना।
और आ, मुझे सहा, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और Friday Fables की खास तौर से मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और अभी अभी आ, मुझे पता चला है कि इंग्लिश में भी आ, काम करना शुरू किया है, तो मुझे उम्मीद है कि वह भी बहुत अच्छा जाएगा। मेरी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं प्रीति जी के लिए। और भी मेरे मित्र हैं जैसे वीरू सोनकर जी, उनको भी बहुत शुभकामनाएं। मोनिका जी, जो जो लोग, जिन लोगों को मैं जानती हूँ, जिनका शायद नाम मैं नहीं ले पा रही हूँ और वो इस शुभ कार्य से जुड़े हुए हैं, उन सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। और उम्मीद है कि आगे भी इसी तरह से आप सभी से मुलाकात होती रहेगी। धन्यवाद।